अग्यान वेल्कम बेक टू गार्डिवाड़ डॉट कम दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट गौरा व्यादव और दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम बताने वाले हैं आपको क्या डिफ्रेंसिस हैं एक्टिवा 5G के अंदर और एक्टिवा 6G के अंदर इन दोनों स्कूटर्स क सबस्क्राइबर या जो विनर होगा वही डिकीãyद ख्रेइगे उसको कि उसको कोन सा स्कूटर ले ना है और Medal की नाम के अनॉंस्मेंट उनके करेंगे으면 कहां डिबाली वाले दिन एक्टिवा 5G की कीमत जाए 57500 ऐघो तो डिलॉक्स विरिंड्स और इक्टिवा 6G की तिके गि सब्सक्राइब कर दोड़ी सब्सक्राइब कर देखेंगे तो दोनों स्कूटर के अंदर आपको क्रोम मिलती है बट जो 6G उसके अंदर आपको प्लास्टिक पार्ट मिलने वाला है त्विन इसके अंदर यह जो प्रेजलाइन से वह दी गई है सब्सक्राइब कर दोनों स्कूटर्स के फ्रंट मढगार के अंदर भी आपको बदलाव देखने को मिलेगा डिजाइन के अंदर और 6G के अंदर आपको मिलने वाले दोस्तों टैलिचकोपिक सेस्पेंशन फ्रंट टायर काफी बढ़ा है इसका तो अगर आप देखेंगे स्प दोस्तों असवाइब सिखेंशना के अंदर आपको अधो को मिलता था यह सिर। आप 소ड मीलने वाल इसके अंदर वाला कई स्कूटर की लगबग 73 mm ज्यादा है 5G के मुकाबले विट हाला कि आर 13 mm से कम की गई है 6G की और फ्लोर बोर्ड की अगर में बात पूरों तो यह भी लगबग 23 mm बड़ा मिलने वाला है सीट की जो साइज है उसको बढ़ाया गया है यहां पर अगर आप देखेंगे तो आपको मिला है स्कूटर के अंदर स्टार्ट स्टोप टेक्नोलोजी उसके लावा पास्वीच भी मिला है आपको 6G के अंदर यह फीचर्स आपको 5G के अंदर नहीं मिलते थे माइलीज स्कूटर की लगबग 10% से इंक्रीज की गई है हाला कि पावर में थोड़ी से कटोती की गई ह पहले आपको 5G के अंदर मिलती है एकट इसी कीण भी पावर स्टोवीच आपको मिलने वाली है 7.7 भी किलीज फॉया स्ट्री अभी है पैडने वाला है अंदर नर्व इतना ही फरक है थो दोस्तों दोनों स Mississippi के अंदर आपको 9Nm की टॉर्क मिलती थी तो 6वीच आंदर आप आपको मिलेवाली है 171M की ग्राउंड क्लेरेंस तो ग्राउंड क्लेर्स भी इंक्रीज की गई है इन दोनों स्कूटर अंधर हम अगर पारिजन करें और अगर बात करें पीछे की तो पीछे दोनों ही स्कूटर शके अंदर आपको 10 इंचिस के टायर्स मिले वाले हैं अलांकि इसके काफी सारे चेंज किये गए इसकी टेल लाइट के अंदर भी दोस्तों और इसके अंदर आपको मिला है फ्यूल इंजेक्शिन सिस्टम 6G के अंदर पावर थोड़ी सी कम की गई हाला कि मैलेज में 10 परसिंट का इजाफा हुआ है इसके अंदर आथा कार्बोरेटर कीमत अगर नाइन थाउजन एट तु 9000 का प्राइस डिफ्रेंस दोनों स्कूटर के अंदर यह सइज में बड़ा है ग्राउंड ज्यादा है पावर आपको कम मिलेगी बट मैलेज ज्यादा मिलने वाली है साइलेंट स्टार्ट मिलेगी आपको स्कूटर के अंदर में स्टार्ट करके दिखाता हूं आपको एक यहां पर अगर आप देखेंगे तो इंजन माल फंक्शन एक इंडिकेशन भी मिला है स्कूटर के अंदर अगर स्कूटर स्टार्ट होने के बाद ही अगर यह लाइट जलती तो उसका मतलब कुछ ना कुछ प्रॉलम है स्कूटर के अंदर स्कूटर करते हैं उसके वाद लाइट गाइब हो जाती है दोस्तों कितना साइलेंट उसकी भी हम बात कर लेते हैं जो एक सेल्फ स्टार्ट की जो स्कूटर के अंदर साउंड आती है वो आपको नहीं मिलेगी सीजी के अंदर काफी साइलेंट है सेम चीज हमने फील की थी एक्टिवा वन टू फाइफ बिए शिक्स के अंदर भी दोस्तों और कंपेर करें तो यहां पर आपको सेल्फ का यह जो सेल्फ स्टार्ट है यह साउंड आपको सीजी के अंदर नहीं मिलने वाली तो दोस्तों यह बटे बटे डिफ्रेंस इन दोनों स्कूटर के अंदर फ्रंट में हलका फुलका आपको एपरेंट पे चेंज देखने को मिलेगा आपको हैडलाइट का जो डिजाइन उसक इसको बदला गया है इस पीड़ कॉंसोल के अंदर बदलाओ किये गए है स्टार्ट टेक्नलोजी मिली है आपको इसके अंदर बीए 6 इंजन मिला है और बूट स्पेस के अंदर आपको मोबाइल चार्जिंग का उप्शन नहीं मिलेगा शीजी के अंदर आपको 5G के अंदर दोस्तों उसके अलावा एक डिफ्रेंस और आये इन दोनों स्कूटर्स के अंदर वो आया है फ्यूल फिलर के अंदर आप देखेंगे तो आपको आप लुट करवाने के लिए आपको सेट को ओपन करने की ज़रूत नहीं है आप पीछे से फियूल कर सकते हैं जूपिटर के अंदर अपको सीट ओपन करनी पड़ती है यहां पर दिया गया है जो अंदर सिट स्टोरेज श्पेस है दोनों स्कूटर्स का उसमें थोड़ा सा बदला वह आपको देखने को मिलने वाला है मोबाइल चार्जिंग को आपको नहीं मिलेगा तो दोस्तों यह डिफ्रेंशी जिन दोनों स्कूटर्स के अंदर 9000 का प्राइज डिफ्रेंश है और दोस्तों इस वीडियो के बाद आप एक और वीडियो देख पाएंगे हमारे ए दोस्तों अगर आपने में सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप हमें सब्सक्राइब कर लिजिएगा दोस्तों इसी के साथ आपका होस्त गोरव यादो इस वीडियो में लेता है आपसे विदा मिलता है एक और वीडियो के साथ बहुत जल्द धन्यवाद दोस्तों झाल